प्रेम उससे करो जिससे तुम प्रेम कर तो यह गलत है यह प्रेम नहीं है आप जिसे प्रेम करते हो वो प्रेम सच्चा नहीं है जो आपको प्रेम कर रहे उससे प्रेम कर रहे हो आप जिससे कर रहे हो सामने वाला आपसे नहीं प्रेम कर रहे है अगर जीवन जीने के कुछ शूत्र है कि अगर आप में जीवन में किसी भी व्यक्ति को ये तुझे संसार परिवार धर्म कहीं भी किसी को भी अगर लग गया कि उसके बिला तुम अधूरे है तो तुम्हें पूरा होने होने ने गुरु के सानिज में रहते हुए सिस्य को भी लग गया कि अगर मैं नहीं हूँ तो गुरु जी का कौन और गुरु जी ने कह दिया कि बिटा तो ही सब कुछ है तो तुम्हें गुरु को कभी पूरा होने नहीं देगा ऐसी जिगह पूरा कर देगा कि दुबारा उसका दर्शन ना हो और संसार में ब्योहार में आप ध्यान लीजेगा आप अपने बिजनेस ब्यापार परिवारिस्ते को देख लीजेगा आप शुरु में किसी के लिए सब कुछ करते चले जाओ थोड़े समय बड़ा चार रिस्पांस आएगा अब जिस दिन उसके समझ में आ गया मेरा साथ कि उसके बिना तुम अधुरे है फिर उस तुम्हें पूरा होने ही नहीं देगा वो बताएगा मैं यह हूँ अरे वो उठाचा मढ़ने ही तो बनाया हूँ से तो यहां यह चीज आ गई है भगवान से सती जूट बोल रही हूँ इस वर से कोई चीज प्रत्रक्ष नहीं हो ऐसा सम्भव नहीं हो और अगर गुरु समर्थ है तो उससे कोई बार चीपिए हो ऐसा भी गुरु का और चीश्य का सम्भद जो है ना यह सरीर से बहुत उपर है अगर माना जाए तो यह सरीर से उपर का संबंद है गुरु के शरीर का मतलब नहीं है जीवात्मा और परमात्मा के मद्द की कड़ी का नाम है से गुरु अब शीव ने कहने का क्या मतलब है तो कि एक जगे हार जाता है आपने पता है का जिससे बहुत प्यार करता है उसकी सवगालिया सुनी परते लेकिन फिर में पलट के नहीं बोलते इसलिए हमारे बड़े ताउ दादा लोग कहते थे कि वही दुनिया वेजीत के आवे पर घर में हार जाए बच्चों के आगे सर जिपालना है पड़े कि हाँ मेरी मा अप्ट बड़ी में कि मारा घुजरात्मा कैंचे लोगों कि आलोकर ने अगर अना परमात्मा सी जुकी जाने मारे ओं करूं मारे तो ऐसे करूं पड़े ने कि यह माले संसरा के जब भगवान को जुकना पड़ाई इनके आगे तो हमें तो हमें से जुकना ही है भाई ए चणिक रुष्टा चणिक तुष्टा रुष्टा तुष्टा चणिक चिनिद्ध क्योंकि हम जिससे समर्पड कर जाते हैं इसको अपना सर्वस्मान लेते हैं वह हमारी वहावना होती है कि हम उसे कभी अपस्भड ना करके लेकिन जब उसको इह लग झाता है की मैं नहीं तो ये नहीं तो बस कैसा हो जाता है नित्यवारी जी तोट गई है वाला मोती भी खर चले पल दूपर तेशा तो जाने तिधर चले तोट गई है वाला मोती भी खर पड़े तोट गई है वाला मोती भी खर चले तोट गई है वाला मोती भी खर चले पल दूपर तेशा तो जाने तिधर चले तोट गई है वाला मोती भी खर पड़े पल दूपर के साथ ना जाने तिधर चले अरे मुहब्बत की उमीद क्या कर इस बेराहम जबाने से यहां हर कतर कुं मिलती ही बेहुपाई है कैसे मैं मान लो यह मेरा जीवन वर सास ने पाएंगे यहां तो मिलने से पहले ही जुदाई है वक्त को समझना वक्त की नजागत को जानके ही जीते रहना क्योंकि आज का वक्त भी बड़ा भर जाई है जिसने ना इस वक्त को जाना वक्त से टकराया अनुब एब्रह महंडपुरी का उसमें हर बार इस दुनिया में चोट आई है पती के जीवन में संसे और यहां जब आपको ज़्यादा चिंता आजाए कुरता आजाए तो रोना लकीन ठाकुल क्या गया अरे के कौन आज़ी पोचेंगे आपके कौन पोचेगा आज़ी इस रस्ती में तेरे यहां तो दामन संपर पहन से भगवान संकर के अरे कि मिल की नहोंगे जुदा ऐना आज़ी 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 भूल के आज़ी लकिन कितने दिन तक रहते हैं दो चार दिन सीजनल है और बाद में सबलग भी हो जाते हैं क्योंकि इस जुम्या में भगवान के सिवाय कोई नहीं होता भगवान संकर बैठ करके भगवान का मिश्मू का अध्याल कर रहे हैं और सती बैठ के मन में प्राइस्चित करती हैं भी धान कर रही है भगवान का अस्मरण कर रहे हैं दुख की घड़ी में भगवान का अस्मरण करो उस बिहारी का अस्मरण करो क्योंकि वही तुमारी अस्मधाराओं को देख सकता है और कोई नहीं क्योंकि संत और परमात्मा मेरी एक कल्पना है कि ये दोनों नदी के दोख नारे है जो मिलते नहीं पर साथ जरूर चल से एक संत की भाड़ कि तेरी मेरी एक मंज़ कि इसे गंगा यमुना गोदावरी किषणा कावेरी तुर्थारी अधियांते तब तक लान अधिन्षित्त है जब तक सागर में मिल नहीं द्रहीं जातीं और प्र Tibhete IGHिक मेरी कि बिच्छन बेमिक नदी जैती में मैं में ब्याप्त हो जाता है कि जीवात्मा पर मात्मा के चर्मों में समर्क्त हो जाती है यह वाव एक शुम्स का चाहिए संद क्या कहता है आपके लिए ज्यान देंगे कि तेरी मेरी एक मंजिर आजा मेरे साथ चाहिए एक मंजिर आजा मेरे साथ चाहिए तेरी मेरी एक मंजिर आजा तेरे साथ चाहिए मेरी एक मंजिर आजा मेरे साथ चाहिए एक मंजिर आजा मेरे साथ चाहिए एक मंजिर आजा मेरे साथ चाहिए साहिए का मतलक किनार नदी के दोनों किनारे मिलते कभी देखा कभी दोनों किनारों को मिलते मिल गए तो अस्ती तो खतम हो जाएगा लेकिन एक दूसरे के मिनाद हुए अगर आप है तो ही हम है संत की मामा क्या है दखे तेरे ने आपों के आशी अपनी पलक पल ले लूँगा तेरे ने आपों के आशी अपनी पलक पल ले लूँगा तेरे ने आपों के आशी अपनी पलक पल ले लूँगा तेरे ने आपों के आशी अपनी पलक पल ले लूँगा अपनी पलक पल ले लूँगा सुक में मत याद करना लगी जब दुख आए तो याद जरू करें ला कर दे अपने गम में सामिल आजा मेरे चाट कर एक नदी के हम दो साहि एक नदी के हम दो साहि आजा मेरे साट चल आजाओ मेरे चाट कर मेरी एक मजिल आजा मेरे साट कर एक मेरी एक मजिल आजा मेरे साट कर सजा गयर को हम क्या दे एक मेरे साट कर किसको जहीं जाम हम कि मेरा घर उजाडा था इंसान वही था हाथ भी उसके ही थे एक ने शिर पर आज रखा तो दूसरे ने आज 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 उजाडा था जान से अपने इजाडा मुझे तेरी इपाज़ करनी है जान से अपने इजाडा मुझे तेरी इपाज़ करनी है जान से अपने इजाडा मुझे तेरी इपाज़ करनी है जान से अपने इजाडा मुझे तेरी इपाज़ करनी है तेरी इपाज़ करनी है हर एक मोड़ बैठा है कातिले हर एक मोड़ बैठा है कातिले आजा मेरे बहाप चले तेरी मेरे तेरी आजा मेरे रहत रहते तेरी तेरी ते ड्ला को डिलो पाजा मेरे रहते कि जब तुछ से ना चुल्जे तेरे उल्जे हुए धंदे भगवान के हिराँ पे तुछोड़ दे बंदे जो तू नहीं कर पाया वो भगवान करेगा जेवन की सारी भुष्किले आसान कर रहे हैं एक बार समर्पित हो जाओ जब तक आप सोचो के ये मेरा वो मेरा वो मेरा भगवान नहीं आएगा ग्रोपती को जब तक हैंका रहा गर्व रहा पाव रहा कि युदिष्टी धर्म राज के होते हुए धर्म नहीं होगा बीच में पितामा ग्रुद्रोण के होते हुए अनीती नहीं होगी गलर आरी बीम के होते हुए मुझे कोई अस्पल्स नहीं कर सकता गांडी उन्डाली अर्जुन के होते हुए मुझे कोई देख नहीं सकता सबसक्षक भगवार नहीं है और जैसे समन्पण कर दिया तो कह दिया कि बेचुंगा द्वारिका क्या भाव है भारत ले और कहीं नहीं मिलेगे कहें बेचुंगा में द्वारिका चोरी करूं रज में जाए कपड़े की गठान में द्रोपती नहीं जाना तेरे पती ने धान के लिए तुझे हार गए न के लिए मेरी द्वारिका देच बावला देचुंगा द्वारिका और अगर उसमें भी पूरा नहीं हुआ तो चोरों का सबसे बड़ा लाइसेंस होड़र भई ही हुए अपला विहारी जीजिए ब्रज में पहले बहुत माखन चुराया और आज जरूरत पड़ी तो अपनी बेहन के लिए एक वार फिर से चोर वन के गोपियों के दागी में चुरा लाओंगा कितने में भी नहीं पूरा हुआ दो अपती दिगब पर हो जाओंगा निर्वस्त हो जाओंगा पीताम बर उढ़ा करके तिरी राज जरूर बताओंगा ये भाई और बहल का प्रेम अगर आप में जग जाए तो फिर से मेरे लिए भगवान यही नजर आने लगेगा जी और प्रमान भी लाए जब दुशासन सारी खीत रहा था न तो एक बार दुरियोदन ने का भात बात दुरियोदन ने चिलाया भात दुशासन भात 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 क्यों क्यों कि द्रोपति के चीर के अंतिन छोड में भगवान की प्रितांबरी और प्रितांबरी के पीछे शक्त सुदर्सला तहास करके गरस्ता हुआ रहा था अगर है तो भगवान के होने का प्रतिक भगवान के चरणों में जब समर्पड करोगे तब ही आते हैं ये मेरा ये मेरा ये मेरा ये मेरा अरे कोई नहीं तुना रहाँ और जैसे द्रोपती में समर्पड किया तो सारी बीच नारी है कि नारी है कि सारी है कि सारी है कि नारी है कि बस्तर सुरूप में उतार ले लिया कभी पागल होगे चार जिसाओं में बस्तर ही बस्तर नजर आने लगा कोई कहे सारी के बीच में नारी है कि आपके बीच में नारी है या पूरी स्रिष्टी और नारी सारी से ही बनी हुई है किरिफ सारी ही सारी नजर आने लगी मेरे प्रभू की किरपा बरस जाए तो अगर ऐसी दरस्ता वा होगी तो आपके कश्ट जरूर हो अंगे कतम भाव करके देखो बिहारी के बाद में वो दुखहारी है बिहारी के आने के बाद दुख नहीं रहेगा इसलिए मेरा कल्पना सब के उपर नीली छतरी एक सब का मालिक है सब के उपर नीली छतरी एक सब का मालिक है सब के उपर नीली छतरी एक सब का मालिक है सब के उपर नीली छतरी एक सब का मालिक है सब का मालिक है कट जाएगी बाकी उमर नहाए कट जाएगी बाकी उमर भी आजाने चाहते सब के उपर नहाएगी जतरी आजां junior नहाएगी भी एक सब का मालिक है संसार हो या पर्माति जाना सबको वही है सिस्षी के लिए गुरु की भावना होती है कि मेरा सिस्षी बड़ा होकर के ऐसा कोई कार्य करें कि गुरु की खीर्थी अमर हो जाए संसारी चाहता है कि मेरा पुत्र कुछ ऐसा कृत करें कि पुत्र के कर्म से ही मेरा नाम अमर हो दोनों का मार्ग एक है लेकिन तरीके लगे हैं जैसे साधना दच्छनमुकी और पामुक उपासना निर्गुण और सगुण गुण तम्मो रजो और सगुण वो भी चाहता है हर्मा चाहती है कि मेरा बेटा बड़ा होके मुझे सुखते है गुरु भी चाहता है है ना कि अंत्र काल में कम से कम कोई बढ़ाते में रोक्ती तो देयुदे लेकिन दोनों भाग से मिलते हैं दसरत को राम मिले आत्मदेव को दुद्धकारी गोकरण लेकिन पुत्र सुख दूनों को पुत्र है पुत्र आपको सुख देगा ये कटू सब्सक्र नहीं कि अब तक जो जग में आये हैं ये सपना आप कमाया है और क्या धूप प्रहलाद यादिकों का बेटे ने बंस चलाया है बसरत जी से कहा है न बसरत नत्र जी ने कि रादेंद्र वेर्थ है ये विचार बेटा कम बंस चलाता है और हो जाए कपूत कहीं यजितो गर को सम्सान बाता है बेटा आपका नाम अमर करेगा अगर सपूत है तो खपूत है तो जुद्रदकानी जेशा गर को सम्सान बना कापूत कपूत कपूत सपूत कवशत है सबस्धार के लिए बड़ा सावान खरीते हो घर में पतनी के लिए साड序 करी देंगे बच्छों के लिए खिलाउना करी देंगे ये संसार छोड़ करके एक दिन कुई पर जाना है उछय बैग तो क verify शच ड़ि Participant साइन सीव सीव बजन और दान कुल में लगा देगा नहीं तो हर हर महादे हो है जी आखरी तो वहीं है ना भगवान संकर का ज्यान खुलता है भगवान राम का आश्मर्ण करते हैं सती ने वसुंदर अवसर जाना जाकर सीव के चरणों को चुआ सती को पती के पेर रोज चुना चाहिए अब तो खेर पती के पेर ज्यादा चुने की बाद में गले तक बाद जाती है माता जी पती का लोग नाम नहीं लेते थे यह मारत की मर्यादा है मारत की मर्यादा है कि एक पत्रियत में पती का नाम नहीं लेते मा परंपरागत जो विवस्ता नहीं लेना ही चाहिए जानकी जी से राम जी जब अजद्या पहुंच गए हनवान जी भी पहुंचते हैं तो जानकी जी ने कहा आप स्वामी सब्द का इस्तेमाल क्यूं करती हो बार बार हनवान जी ने जानकी से कहा कि मा तेश्वरी आप बार बार स्वामी का नाम क्यूं लेती हो स्वामी यह नि सर्वनाम क्यों आचरी जी स्वामी सर्वनाम राम यानि संग्या कि आप अपने पती का नाम क्यूं नहीं लेती हो आप बार बार स्वामी कैसे कहती हो, नाम क्यों नहीं लेती हो, बच्चे जिग्यासी होते हैं, आप भी जी अपने घर जाना, साधी का एलबं अपने बच्चे को दिखा लेना, ये तेरी मासी, ये तेरी उआ, ये तेरी नादी, ये तेरी दादी, ये तेरी अबेता, ये तेर इसमें मेरी फोटो क्यों नहीं है बालक है बालक है ऐसे हनमान जी जिग्यासु है बातसल्ल भाव में जान की महिया से पूछने लगे ये बता मा सारी जुनिया राघवेंद्र सरकार कीजे बोलती मर्यादा पुरुषोत्तम राम चंद्र कीजे लेकिन तुम स्वामी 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 केती है सक्यों के कि अगर एक पत्मी बार बार अपने पती का नाम लेती है तो नहीं संकोच उसकी आयू कम हो जाती है उसके पत्ती की आयू कम हो जाती हब भी कहीं जगह एजी बोलते कहीं जगह बोलते एजी खेर हुआ आप लोगों कहां लोगों आच आट याँस कितार नहीं जाने जान की मैया ने कहां कि अगर हम बार बार अपने पती का नाम लेते हैं तो हमारे पती की उम्र कम हो और स्वामी का अर्थ ही होता है कि मेरे पूरे जीवन का स्वामिति इसको सौंप दिया तो मेरा स्वामी ही है और भागवत कथा में भी नागिनी ने दो वार स्वामी सब्दू प्योग किया है जब भागवान ने नाग को नाथा ना तो नागिन ने पहले बार उसे समझाया कि येदे वालग चलाजा नहीं मेरे स्वामी जाग दो लकिन जब भागवान ने नाच लिया भागवान ने कहा बोल्ड, तुझे कोई चिन्ता थ है केह जर्म मेरी स्वामी की डोड जगत के स्वामी के हाथ में चले गई तो मुझे क्या सुचना तो आप मेरे दयालू बन गए है, सब जो वही है, प्रियोग सही जगे पर हो, सुवानंद बरस जाता है, इसलिए अपने पती का नाम भारत में तो नहीं लेना चाहिए फिर माता जी सिंगार करने लगे, जान फुदूर, शिंदूर लगा रही, बोले महिया यह सिंदूर क्यों लगाती हो, बोले सिंदूर इसलिए लगाते हो, कि इसे लगाने से मेरे स्वामी की आपके परमात्मा की उमर बढ़ जाता है, अनमान जी ने कहा, प्यार तो मैं जादा करता हूं स्वामी जी से, तो जादा उमर बढ़ानी चाहिए, अगर मान ने यहां से इसलिए में लगाए उमर बढ़ती है, तो मैं पूरा हिलाल हो जाता हूं, यह समर्पड भाव है, अगर मा के सिंदूर लगाने से पती की उमर इतनी बढ़ती है, तो मुझे पूरा अपने आपको मिटा क्यों ना देना पड़े, इसलिए अनमान जी का मन उसी देन से लाल कर पूरा का पूरा लाल होने लगा है, बढ़वान के पास के कहने लगे है अनमन तो अभी क्या बात है, बस खुरी जी अब तो मैं जा रहा हूं, गंगा जी ना आउना, सुरसरी में जाकर दान पन करूँगा, बले क्या दान पन करेगा, बले बस अपने आपको भी निशावर कर दूंगा वलट्लू तो कि मैंने नापा इस शरीर मेरी मा ने जानकी नहाई धाई इंच में सिंदूर लगाया था धाई इंच में मा ने का आपकी उम्र सो साल बढ़ती है तो मेरे शरीर की मुझाई कितनी होगी सत्यों जंते ही आनद की ना अवतिल गुरूब पवन सुसरी इतना वड़ा है तो मैं इसमें पूरे में लगा लिया तो मेरी उम्र भले ही कम हो जाए लेकिन प्रभू आपकी उम्र बढ़ गया इस खुशी में मैं आनंद से पूले नहीं समा रहा हूं ये भाव आपने आजान हनवान जी को ऐसे मड़ियों की माला पहना दी हनवान जी ने इस मड़ी को तोड़ करके खाना चालू कर गया बार बार देख रहे हैं इस मड़ी को तोड़ते और इसमें देखते थे तोड़ते थे देखते थे तोड़ते देखते थे अरे हनवान क्या कर रहे हो ये मड़ी ह है बहुत कीमती है इसको तोड़ कर फेक रहे हो गोले तेरी मणी कुट लेकिन मेरे लिए यह मणी कीमती नहीं हैं रहे हूं मैं कि मेरा नहीं हो और की कामका अंये जहता है और शहाए राम तेरे छाद़ी कि तुम सा कोई राम भक्त ना हुआ न होगा मस वाला एक जगा सी बात का रहें जीला पार दिखा दाला कि तुम सा कोई राम भक्त ना हुआ न होगा मस वाला